Hari Om नमः शिवाय। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, मैं एक चीज़ आपसे साझा करना चाहूँगा कि अक्सर जो खूबसूरत रास्ते होते हैं, मुश्किल रास्ते होते हैं, उन पर हमें अकेला ही चलना होता है। जब मैं त्र्यंबकेश्वर महादेव गया, ये वहीं की वीडियो है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, उसी समय ही मैंने बनाई है। तो एक ब्रह्मगिरी मंदिर है, तो उस मंदिर में जाने का रास्ता है, मैं उस रास्ते से जा रहा था तो मुझे एक खूबसूरत जगह दिखाई दी। मैं जिस पहाड़ी से वीडियो बना रहा हूँ ये पहाड़ी है, ये दूसरी पहाड़ी जो सामने दिखा दे रही है, इसके सामने की रास्ता जो ऊपर की ओर आ रहा है मेरी तरफ, तो इस रास्ते की ओर कोई नहीं आया। हालांकि ये बहुत खूबसूरत रास्ता है, थोड़ा मुश्किल रास्ता है, लेकिन बहुत ही खूबसूरत है, दुनिया से हटके है। सब लोग दूसरी तरफ जा रहे हैं, इस तरफ कोई भी नहीं आया। तो इससे हम ये सीखते हैं कि अक्सर खूबसूरत रास्तों पर, अक्सर थोड़े जो कठिन रास्ते होते हैं, हमारे जीवन में कठिनाइयाँ आती हैं, तो हमें अकेला ही चलना पड़ता है। हमारा हौसला ही काम आता है, हमारी मानसिक शक्तियाँ ही काम आती हैं। यदि आपने अकेला चलना सीख लिया तो आप ज़िंदगी में सफलता पाएंगे, ज़िंदगी के खूबसूरत मंजिल को पाएंगे। और दूसरों का इंतज़ार मत कीजिए। यदि आपको दिखाई दे रहा है कोई अच्छा रास्ता तो अपनी धुन में चलिए और खूबसूरत मंजिल को पाइए, अपनी मंजिल को पाइए। Hari Om.